हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका टारगेट एसएससी 2020 में। आज हम डिस्कस करेंगे इंग्लिश में टॉप 25 एरर्स के बारे में। तो यहाँ से आपके 25 रूल्स भी क्लियर होने वाले हैं। अगर आपका टारगेट इंग्लिश में 90 प्लस करने का तो वीडियो आपके लिए 100% यूजफुल होने वाली है। बात करते हैं आज का error number first, until you do not apologise you will not be permitted to go outside. बताना है 1 2 3 4 5 कौन से पार्ट में एरर है। कुछ ऐसे वर्ड जो अपने आप में निगेटिव होते हैं, यानी उनके साथ हम नॉट का यूज़ नहीं करते हैं, वो वर्ड आपको याद रखने कौन कौन से होते हैं। अनलेस होता है एक वर्ड, अनटिल होता है, इसी में हमारा आता है फॉरवर्ड, इसी में हमारा आता है रिफ्यूज़। इन सभी के साथ नॉट का यूज़ नहीं करना है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। डिनाई होता है, ऐसी हमारा आता है डिसवेट। और भी ऐसे इंपॉर्टेंट वर्ड है जिनके साथ हम नॉट का यूज़ नहीं करते हैं, उसी में हमारा प्रिवेंट भी आ जाता है। तो यहाँ पे आप देखोगे ऑप्शन नंबर वन में अनटिल लिखा है, तो अनटिल नेगेटिव वर्ड हो गया, इसके साथ do not जो है यहाँ से हटाना पड़ेगा, यानी ऑप्शन नंबर सेकंड में हमारा मिस्टेक था, तो राइट हो जाएगा until you apologise you will not be permitted to go outside. Error number second, she denied that she was not present there at the time of the accident. Same हमारा जो एरर फर्स्ट था वैसे हमारा एरर सेकंड भी है। अगर फर्स्ट वाला आपको समझ में नहीं आए तो सेकंड वाला आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। तो जो निगेटिव वर्ड में मैंने बताया था, अनलेस आया था, अनटिल आया था, प्रिवेंट आया था, रिफ्यूज आया था, डिनाई आया था, उसके बाद डिस्वेट आया था, फिर हमारा उसी में फॉरवर्ड आया था। तो वहाँ पे डिनाई वर्ड आया था, डिनाई भी अपने आप में निगेटिव वर्ड है, निगेटिव वर्ड है तो यहाँ से हमें जो नॉट है ये हमें हटाना पड़ेगा, यानी इसके साथ हम नॉट का यूज़ नहीं करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड में आपको पता चल गया कि सेकंड वाले पार्ट में हमारा एरर हुआ, एरर होगा और हमें क्या करना है, यहाँ से सेकंड पार्ट से नॉट को हटाना पड़ेगा। एरर नंबर थर्ड हमारा क्या कहता है, I forget to return back the books to you. बताना है वन टू थ्री फोर फाइव कौन से पार्ट में एरर है। कुछ ऐसे वर्ड जिनके साथ हम बैक का यूज़ नहीं करते हैं, या फिर आप कह सकते हो कि मीनिंग दोनों का सेम होता है। अब जैसे हम करते हैं रिटर्न, जिनके साथ हमें बैक का यूज़ नहीं करना है, आपका रिटर्न हो गया, उसमें रिकॉल होता है, उसमें ऐसी हमें उसमें होता है रिकास्ट करके, फिर आता है रिपीट भी उसी में आ जाएगा हमारा, ठीक है। और रिसीड एक वर्ड आता है, recede, R E C E D, recede भी आ जाएगा, तो ये रिबिल्ट आ जाएगा। ये सभी वर्ड जिनके साथ हमें बैक का यूज़ नहीं करना है, यानी दोनों का मीनिंग कहीं ना कहीं सेम हो जाएगा। रिटर्न का मतलब क्या होता है कि बैक होता है, तो बैक वर्ड इसमें पहले से था, तो यहाँ पे जो बैक है वो सुपरफ्लुअस है, आई राइट हो जाएगा इसका। The I forget to return the books to you, option number second में हमारा मिस्टेक था। और भी जो वर्ड इंपॉर्टेंट वर्ड थे वो मैंने बता दिया। और इनके साथ हम अगेन का भी यूज़ नहीं करते हैं, अगेन का मतलब फिर से दोबारा हो गया, यानी रिपीट अगेन नहीं करेंगे, रिटर्न अगेन नहीं करेंगे, रिकॉल अगेन नहीं करेंगे। तो ये चीज़ भी आपको नोटिस करनी है।
एरर नंबर फोर्थ हमारा क्या कहता है आज का, he was secure 35 marks but the passing marks are 40। 1 2 3 4 5 error बताना कौन से पार्ट में है। तो एक चीज़ आपको याद रखना है, ऑप्शन नंबर थर्ड में इसमें मिस्टेक है। क्या मिस्टेक है? पासिंग मार्क्स अगर आपका लिखा हुआ आता है पासिंग मार्क्स, तो ये हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है। अब जो पासिंग मार्क्स है उसका यूज़ नहीं करते हम स्टैंडर्ड इंग्लिश लैंग्वेज में, तो इसलिए पासिंग मार्क्स हमारा गलत हो जाएगा, इसकी जगह हमारा राइट हो जाएगा पास मार्क्स, ठीक है। तो पास मार्क्स आपको यूज़ करना पड़ेगा पासिंग मार्क्स की जगह। ऑप्शन नंबर थर्ड में हमारा मिस्टेक था। बात करते हैं एरर नंबर फाइव आज का क्या कहता है, the teacher, the English teacher said that we should read the poems every day so as to memorise them. तो बताना है वन टू थ्री फोर फाइव कौन से पार्ट में एरर है, और काफ़ी अच्छा एरर है। एक चीज़ आपको याद रखना है कि इंग्लिश और द इंग्लिश में क्या डिफरेंस होता है, यानी लैंग्वेज से पहले अगर आर्टिकल द लगता है तो उसका मीनिंग हमारा चेंज हो जाता है। इस इंग्लिश का मतलब तो लैंग्वेज हो गया, यानी इंग्लिश जो अंग्रेजी भाषा है, और इस इंग्लिश यानी द इंग्लिश का मतलब हमारा हो जाता है अंग्रेज़, ठीक है। तो दोनों में बहुत ज़्यादा चेंज है। यहाँ पे द इंग्लिश बोला, इसका मतलब वो अंग्रेज़ वो क्या है, टीचर है जो अंग्रेज़ है, ठीक है। तो यहाँ पे लेकिन वो सब्जेक्ट की बात कर रहा है कि इंग्लिश सब्जेक्ट का जो टीचर है, ठीक है, वो पोएम एवरीडे उन्हें क्या कराता है, पढ़ाता है ताकि और उन्हें मेमोराइज उन्हें कराता है, तो ठीक है। तो यहाँ पे वो सब्जेक्ट की बात कर रहा है, तो इसका जो राइट फॉर्म होगा द टीचर ऑफ इंग्लिश बिल्कुल राइट हो जाएगा। द टीचर ऑफ इंग्लिश हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर वन में हमारा मिस्टेक था। ऐसे ही हमारे बहुत सारे और भी वर्ड होते हैं जो हमारे गलत लिखे रहते हैं, जैसे फैमिली मेंबर्स अभी इससे पहले एरर में आए था फैमिली मेंबर्स करके, जो कि हमारा गलत होता है, ठीक है, फैमिली मेंबर्स नहीं होता है। ऐसे हमारा हिंदी टीचर गलत हो जाएगा, ठीक है, टीचर ऑफ इंडिया आप कह सकते हो। पार्लियामेंट मेंबर्स नहीं बोलते, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट बोलेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे वर्ड होते हैं जो हम जो क्या होते हैं गलत होते हैं, अगर हम सही टाइप से जो यूज़ करेंगे उनका वो अलग होता है। तो यहाँ पे द इंग्लिश टीचर सेट नहीं आएगा, द टीचर ऑफ इंग्लिश बिल्कुल राइट हो जाएगा। बात करते हैं हमारा error number six, they stayed in Nagpur for a short period of time and then return home. One two three four five कौन से पार्ट में एरर है बताना है। तो काफ़ी सिंपल सा एरर है, इजी आप कह सकते हो इस चीज़ को। सेकंड थर्ड पार्ट में यहाँ पे एरर हो जाएगा। देखिए for a short period of time, अगर आप पीरियड यूज़ कर रहे हो और टाइम यूज़ कर रहे हो तो दोनों का मतलब मीनिंग दोनों का सेम हो गया। टाइम और पीरियड आप कह सकते हो कि पीरियड और टाइम एक साथ नहीं आएंगे, दोनों हमारे टाइम को या तो आप यूज़ करो फॉर ए शॉर्ट टाइम या आप यूज़ करो फॉर ए शॉर्ट पीरियड। तो ऑप्शन नंबर थर्ड में हमारा मिस्टेक हो जाएगा। एरर नंबर सेवन क्या कहता है, I have given the examination so I am free now. One two three four five कौन से पार्ट में एरर है?
I have given the examination so I am free now. Exam देना, ठीक है, तो एग्जाम देने को क्या कहते हैं, टेक एग्जामिनेशन आप यूज़ कर सकते हो या फिर अपियर आप यूज़ कर सकते हो। एग्ज़ाम देने के लिए गिव का यूज़ नहीं करना है, गिव गिवन द एग्जामिनेशन बिल्कुल गलत है। आप टेक, आप गिव एग्ज़ाम नहीं होता, ये चीज़ आप नोटिस कर लो कि गिव जो गिव एग्ज़ाम है वो हमारा क्या होता है, गलत होता है। जो टेक एग्ज़ाम आप बोल सकते हो, टेक एग्जामिनेशन या फिर अपियर आप कह सकते हो, तो बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो यहाँ पे गिवन जो था बिल्कुल हमारा रॉन्ग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड में मिस्टेक था, उसकी जगह आप टेक या फिर टेकन या फिर अपियर्ड आप यूज कर सकते हो। बात करते हैं एरर नंबर एट का। कोई भी एरर में आपको कन्फ्यूजन रहता है, कोई भी एरर में लगता है कि डाउट है, तो उस चीज़ को आप कमेंट में पूछ सकते हो, ठीक है। तो वहाँ पे पॉसिबल होगा तो वहाँ पे मैं उस चीज़ को एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। बात करते हैं एट वाला। She wishes to join lectureship as she thinks it is a rewarding profession. तो वन टू थ्री फोर फाइव बताना है कौन से पार्ट में एरर है। तो एक चीज़ आप नोटिस करना या एक चीज़ आप लर्न ज़रूर करना, इसमें एरर क्या है, जो लेक्चरशिप लिखा है वो हमारा क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। लेक्चरशिप हमारा बिल्कुल, अब यहाँ पे देखिए लेक्चरशिप लिखा है या फिर lecturership, L E C T U R E R लिखा है, ठीक है। लेक्चररशिप नहीं होता है, लेक्चरशिप आप बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी जो आर है वो बिल्कुल गलत लिख दिया, L E C T U R E होता तो बिल्कुल हमारा राइट हो जाएगा। तो इसकी जगह आप ये वाला लेक्चरशिप बिल्कुल यूज़ करना, सेकंड वाला जो लिखा हुआ है, ठीक है। यानी जो यहाँ पे आर है वो हमारा गलत यूज हो गया, तो ऑप्शन नंबर सेकंड में हमारा मिस्टेक हो जाएगा। लेक्चरशिप ये वाला हमारा गलत होता है और ये वाला हमारा बिल्कुल सही होता है। एरर नंबर नाइन की बात करें तो Raman was awarded awarded cent percent marks in the examination. तो वन टू थ्री फोर फाइव बताना कौन से पार्ट में हमारा एरर है। तो जैसे मैंने वहाँ पे लेक्चर लेक्चररशिप बताया था गलत है, ऐसे हमें आपको याद रखना है कि जो सेंट परसेंट है, सेंट परसेंट अगर हम यूज़ करते हैं तो वो हमारा अब गलत हो जाएगा, यानी सेंट परसेंट हम यूज़ नहीं करते हैं, सेंट परसेंट की जगह आपको यूज़ करना पड़ेगा यहाँ पे हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट अगर आप यूज़ करते हो तो बिल्कुल राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी में बिल्कुल यहाँ पे गलती थी, और क्या गलती थी, सेंट परसेंट की जगह हमारा राइट हो जाएगा हंड्रेड परसेंट मार्क्स, तो ऑप्शन नंबर सेकंड एरर हो जाएगा। बात करते हैं एरर नंबर टेन क्या कहता है, she put her sign in the corner of the document and submitted it. तो वन टू थ्री फोर फाइव में से बताना कौन से पार्ट में मिस्टेक है। एक चीज़ आपको याद रखनी है कि साइन और सिग्नेचर दोनों में क्या अंतर है, ठीक है। साइन और सिग्नेचर दोनों हमारे बिल्कुल अलग होते हैं। अगर आप साइन की बात करो तो साइन एक वर्ब की तरह हम यूज़ करते हैं और सिग्नेचर की बात करें तो सिग्नेचर हम नाउन की तरह यूज़ करते हैं। यहाँ पे हमें क्या चाहिए, नाउन की ज़रूरत है ना कि वर्ब की। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, she put her signature in the corner of the document and submitted it, बिल्कुल राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सेकंड में मिस्टेक था, साइन की जगह हमें यूज़ करना है सिग्नेचर का। एरर नंबर 11 क्या कहता है, the lady asked me if there was any place in the bus. तो 1 2 3 4 5 में से बताना कौन से पार्ट में मिस्टेक है। तो एक चीज़ आपको याद करना है या इस चीज़ ध्यान में रखना है कि आगे से अगर इस टाइप का एरर आता है तो वो आपका गलत ना हो। हम यूज़ करते हैं बस का, ट्रेन का, या फिर वैन का बोलो, या फिर कंपार्टमेंट की बात करता है तो वहाँ पे जो प्लेस, ठीक है, वहाँ पे जो स्पेस की बात करेगा, स्पेस बताने के लिए, इनमें स्पेस बताने के लिए हम यूज़ करेंगे रूम का, ना कि प्लेस का। तो प्लेस हमारा गलत है, प्लेस की जगह हमें क्या आ जाएगा, रूम आपको यूज़ करना पड़ेगा। तो the correct sentence should be the lady asked me if there was any room in the bus, हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। तो बस, ट्रेन, वैन, कंपार्टमेंट, इनमें अगर स्पेस की बात करेगा, स्पेस को बताने के लिए हम यूज़ करेंगे किसका, रूम का, ना कि प्लेस का। तो ऑप्शन नंबर 4 में यहाँ पे मिस्टेक था। आप में से कोई भी नया हो तो टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करना, वहाँ पे डेली 9 पी एम पे मैं एक पीडीएफ देता हूँ जो कि आपको एक टेस्ट की तरह करना होता है, और जो भी इंपॉर्टेंट, अ, नोट्स होते हैं तो वो भी मैं आप पे सेंड कर देता हूँ, जो भी मुझे लगता है कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तुरंत जाइए और ज्वाइन वहाँ पे हो जाना, क्योंकि ये चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आपके एग्जाम से रिलेटेड कोई भी अपडेट होती है, कोई भी इन्फॉर्मेशन, कोई भी इंपॉर्टेंट जो भी नोट्स होता है तो वो वहाँ पे मैं सेंड कर देता हूँ, ठीक है। तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना और उसका लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में। बात करते हैं एरर नंबर 12 आज का क्या कहता है, all the members of the committee are kindly requested to appear in the next meeting. तो 1 2 3 4 5 कौन से पार्ट में एरर है ये बताना है। तो यहाँ पे एक चीज़ आप नोटिस करोगे, जब एक्टिव पैसिव करते हो तो वहाँ पे भी ये चीज़ बहुत बार आता है कि आपका एक्टिव में तो काइंडली या प्लीज़ यूज़ करोगे, ठीक है, और जब इसका पैसिव बनाते हो तो क्या बनाते हो, यू आर रिक्वेस्टेड टू। इसका मतलब दोनों हमारे टाइप है किसके, रिक्वेस्ट, दोनों में हम क्या कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं। तो काइंडली का भी वही मीनिंग हो गया, प्लीज़ का भी वही मीनिंग है, यानी दोनों हमारे सेम मीनिंग के हो गए और दोनों का मीनिंग क्या हो गया, रिक्वेस्ट हो गया। या तो आप काइंडली बोलो या फिर प्लीज़ बोलो या फिर आप रिक्वेस्ट करो, तो मीनिंग दोनों का सभी का सेम है। तो यहाँ पे जो काइंडली है उसे हम हटा देंगे तो बाकी सेंटेंस हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। The all, all the members of the committee are requested to appear in the next meeting. Option number third में हमारा मिस्टेक था और जो चीज़ आप समझ गए होंगे।
एरर नंबर थर्टीन हमारा क्या कहता है, He came to the final conclusion that he would not accept the offer. Offer. बताना वन टू थ्री फोर फाइव कौन से पार्ट में एरर है। He came to the final conclusion that he would not accept the offer. तो यहाँ पे एक चीज़ आप नोटिस करोगे, फाइनल और कंक्लूजन दोनों बताते हैं रिजल्ट को, यानी दोनों का मीनिंग क्या हो गया, सेम मीनिंग हो गया। फाइनल बोलो या कंक्लूजन बोलो, दोनों का मीनिंग सेम हो गया और सेम मीनिंग वाला हम एक ही यूज करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ से कोई एक आप हटा दो, ठीक है। He came to conclusion that he would not accept the offer कर दो तो बिल्कुल राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सेकंड में हमारा मिस्टेक था, दोनों हमारे हो जाएंगे सेम मीनिंग के। एरर नंबर फोर्टीन आज का, या आप कह सकते हो रोल नंबर फोर्टीन, जो आपको नोट करते हुए चलना है। और कोई और अपने जो जितने भी राइट जा रहे हैं या रॉन्ग जा रहे हैं वो भी आपको कमेंट में आप बता सकते हो। तो और बाकी वीडियो अच्छी लगती है तो उस चीज़ को लाइक करना, क्योंकि वो चीज़ मुझे मोटिवेट करती है वीडियो बनाने के लिए। और कमेंट में आप जो भी आपका डाउट है वो पूछ सकते हो, या फिर अपना स्कोर आप मुझे सेंड कर सकते हो कमेंट में। बात करते हैं error number fourteen, he wanted to know whether it was right and proper way to way to do it. He wanted to know whether it was right and proper way to do it. तो बताना वन टू थ्री फोर फाइव कौन से पार्ट में एरर है। अब यहाँ पे पार्ट थ्री में यहाँ पे एरर है, आप देखोगे या तो आप राइट यूज़ करो या फिर आप प्रॉपर यूज़ करो, जैसे इससे पहले हमने करा था। ये दोनों भी हमारे मीनिंग क्या हो गए, सेम मीनिंग के हो गए। आप राइट यूज़ करो या फिर प्रॉपर यूज़ करो, दोनों का मीनिंग क्या हो गया, सेम हो गया। जैसे हमने फाइनल और कंक्लूजन था वैसे ही हमारा राइट और प्रॉपर भी, प्रॉपर भी हमारा हो जाएगा। तो दोनों सेम मीनिंग के हो जाएंगे, तो कोई एक हमें यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा he wanted to know whether it was right way to do it, ठीक है, या it was proper way to do it. यहाँ पे दोनों में से कोई एक यूज़ करना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर थर्ड में हमारा मिस्टेक हो जाएगा। एरर नंबर फिफ्टीन की बात करते हैं तो क्या कहता है, Iran support to terrorist to the terrorist is universally condemned by all. तो यहाँ पे बताना है वन टू थ्री फोर फाइव कौन से पार्ट में एरर है। तो यहाँ पे आप देखोगे यूनिवर्सली भी बोला है और बाई ऑल भी बोला है, दोनों का मीनिंग हो जाएगा सेम यहाँ पे। तो दोनों हमारे हो गए सेम मीनिंग के, या तो आप यूनिवर्सली बोलो या फिर बाई ऑल बोलो, दोनों का मीनिंग हो गया सेम। तो यहाँ से आप बाई ऑल हटाओ तो यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। तो Iran support to the terrorist is universally condemned, या आप बोलो कि Iran support to the terrorist is condemned by all. तो यहाँ पे इस चीज़ में आप किसी भी पार्ट में, अगर आप पार्ट थ्री में एरर लगाते हो या पार्ट फोर में एरर लगाते हो तो वहाँ पे थोड़ा कोई डाउट नहीं होगा, किसी भी पार्ट में लगाते हो तो ये बेनिफिट टू ऑल जाएगा अगर ऐसा कोई एरर आपका एग्जाम में आता है तो।
बाकी डिपेंड करता है एग्जामिनर पे कि उन्होंने किस पे यहाँ पे किस टाइप से उन्होंने यहाँ पे एरर ये कौन से पार्ट में उन्होंने अपने हिसाब से एरर दिया है, तो वो तो एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड है। बाकी आप एरर थर्ड पार्ट में भी बोल सकते हो और फोर्थ पार्ट में भी, क्योंकि यूनिवर्सली हो गया और बाई ऑल हो गया, दोनों का मीनिंग हमारा बिल्कुल सेम हो जाएगा। तो फोर्थ वाले में आप एरर कर देना, यानी बाई ऑल यहाँ से हटा देना, तो बिल्कुल यहाँ पे मीनिंगफुल बन जाएगा। एरर नंबर 16 की बात करते हैं तो suppose if all problems are solved what would you do then, बताना 1 2 3 4 5 कौन से पार्ट में एरर है। तो यहाँ पे एरर की बात करते हैं तो एरर यहाँ पे देखोगे आप, सपोज की बात करो या फिर दोनों हमारे हो गए कंडीशनल वर्ड, यानी आप सपोज यूज़ करते हो तो भी सेंटेंस सही है और इफ यूज़ करते हो तो दो फिर भी सेंटेंस हमारा सही है। या बोलो सब if all problems are solved what would you do then, suppose all problems are solve what would you do then, तो कोई भी आप यूज़ कर सकते हो, यानी सपोज और इफ दोनों कंडीशनल वर्ड हैं और कंडीशनल वर्ड दो एक साथ नहीं आते हैं तो फर्स्ट पार्ट में हमारा मिस्टेक हो जाएगा। एरर नंबर 17 या आप कह सकते हो रूल नंबर 17 क्या कहता है, in Pune she came across with many of her friends who had settled there. तो 1 2 3 4 5 में से बताना कौन से पार्ट में एरर है। तो in Pune she came across with many of her friends who had settled there, तो यहाँ पे जो विद है, विद का यहाँ पे कोई रोल नहीं है, यानी विद को आप कह सकते हो कि एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा में यहाँ पे ऐड कर दिया, यानी विद हमने यहाँ पे ऐड करा है एज सुपरफ्लुअस की तरह, जिसका कोई यूज़ नहीं है, वो एक्सी हमने एक्स्ट्रा में यहाँ पे ऐड कर रखा है। तो यहाँ पे राइट क्या हो जाएगा, ही in Pune she came across many of her friends who had settled settled there. Came across मतलब क्या होता है, अचानक मिलना, या आप कह सकते हो टू मीट सडनली, इसका मीनिंग हो जाएगा कैम अक्रॉस का। तो ऑप्शन नंबर सेकंड में यहाँ पे एरर था, विद को यहाँ से हटा देना। एरर नंबर 18 हमारा क्या कहता है, I suddenly come across Rohit when I was going to college. तो 1 2 3 4 5 कौन से पार्ट में एरर है। तो मैंने अभी ये सेम एरर अभी 17 था, वैसे हमारा 18 आ गया, थोड़ा सा चेंज हुआ है। I suddenly come across came across Rohit when I was going to college, तो एरर बताना है तो एरर हो जाएगा फर्स्ट पार्ट में। और अभी मैंने बताया था कैम अक्रॉस का मतलब होता है टू मीट सडनली, यानी अचानक से मिलना, यानी सडनली तो इसके मीनिंग में ही है, तो ये सडनली हमारा बिल्कुल सुपरफ्लुअस हो गया, इसका यहाँ पे कोई यूज़ नहीं है। तो ऑप्शन नंबर 1 में मिस्टेक क्या है, सडनली को हटा दो, बाकी सेंटेंस हमारा राइट हो जाएगा। एरर नंबर 19 है आज का क्या कहता है, the reason why he was rejected was because he was too young. तो 1 2 3 4 5 बताना है कौन से पार्ट में हमारा एरर है।
अब यहाँ पे देखो द रीज़न और यहाँ पे देखो बिकॉज, तो दोनों हमारे हो गए सेम मीनिंग के, ठीक है, दोनों हमारे हो गए सेम मीनिंग के। तो क्या करना पड़ेगा हमें, थर्ड वाले पार्ट में हमारा मिस्टेक है, द रीज़न वाई के साथ वैसे भी हम कंजक्शन आता है तो कंजक्शन डैट यूज़ करते हैं। यहाँ पे आप बिकॉज को हटाते हो तो मीनिंग आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। The reason why he was rejected was he was too young. तो ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक था, बिकॉज नहीं आएगा क्योंकि द रीज़न ऑलरेडी आ चुका है और दोनों जो है सेम मीनिंग के हो जाएंगे। तो थर्ड पार्ट में हमारा मिस्टेक था, बिकॉज को यहाँ से हटा देना। बात करते हैं एरर नंबर ट्वेंटी, या आप कह सकते हो रूल नंबर ट्वेंटी आज का। The science project was equally successful as the software project they had presented. तो बताना है कौन से पार्ट में मिस्टेक है। तो the science project was equally successful as the software project they had presented. तो यहाँ पे आप देखोगे इक्वली भी आप बोल रहे हो और सक्सेसफुल भी बोले तो बिल्कुल यहाँ पे गलत हो जाएगा, ठीक है। इक्वली और भी बोल रहे हो और सक्सेसफुल भी बोले तो दोनों यहाँ पे क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए कंपेयर हो रही, तो यहाँ पे देखिए अगर यहाँ पे इक्वली को हम हटा दें और यहाँ पे यूज़ करें एज सक्सेसफुल एज, तो बिल्कुल हमारा राइट हो जाएगा, क्योंकि कंपेयर भी हो रही है, जो साइंस प्रोजेक्ट है उसकी कंपेयर हो रही है जो सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट है उससे, ठीक है। तो कंपेयर हो रही तो एज एज यूज़ करना पड़ेगा, सेंस हमारा पॉजिटिव है तो यहाँ पे एज एज तो राइट हो जाएगा। The science project was as successful as the software project they had presented. तो ऑप्शन नंबर सेकंड में हमारा मिस्टेक था। ट्वेंटी वन, एरर नंबर twenty one, the funeral service was to be conducted by the family priest. तो बताना है वन टू थ्री फोर फाइव कौन से पार्ट में एरर है। तो पार्ट वन में हमारा मिस्टेक हो जाएगा, सर्विस हमारा क्या है, सुपरफ्लुअस है, एक्स्ट्रा ऐड हुआ है जिसका यहाँ पे कोई यूज़ नहीं है। तो यहाँ पे the funeral was to be conducted by the family priest. तो फ्यूनरल एक टाइप से क्या है, ये एक टाइप से खुद सर्विस हो गई, ठीक है। आप बोल सकते हैं कि फ्यूनरल इटसेल्फ अ सर्विस, तो इसके साथ हम सर्विस यूज़ नहीं करेंगे एक्स्ट्रा में, ये सुपरफ्लुअस हो गया, तो ऑप्शन नंबर वन में हमारा मिस्टेक हो जाएगा। एरर नंबर ट्वेंटी टू क्या कहता है, the recent incidents of corruption imply illustrate about the characters of our officers. तो एरर की बात करें तो वन टू थ्री फोर फाइव में से एरर बताना कौन से पार्ट में। तो कुछ ऐसे वर्ड जिनके बाद हमें तुरंत जो है, जिनके तुरंत बाद हमें ऑब्जेक्ट का यूज़ करना पड़ेगा, कौन कौन से हैं। इलस्ट्रेट हो गया इसमें एक वर्ड जो दिया है ऑप्शन नंबर सेकंड में इलस्ट्रेट, ये चीज़ आपको याद रखना है, इलस्ट्रेट हो गया। ऐसे हमारा डिमॉन्स्ट्रेट हो गया, उसके बाद हमारा डिस्क्राइब हो गया, तो इनके तुरंत बाद हमें यूज़ करना है किसका, ऑब्जेक्ट का, यानी इनके बाद कोई और दूसरा वर्ड यूज़ नहीं करना, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का यूज़ करना है। तो यहाँ पे जो अबाउट है वो सुपरफ्लुअस हो गया, अबाउट का कोई यूज़ नहीं होगा, तो राइट हो जाएगा। The recent incidents of corruption imply illustrate the characters of our officer. तो ऑप्शन नंबर सेकंड में मिस्टेक था, अबाउट को यहाँ से हटा देना है। एरर नंबर 23 या आप कह सकते हो रूल नंबर 23 क्या कहता है, he is not able to cope up with the peer pressure. Cope up with मतलब होता है कॉप अप विद, ठीक है। अगर बहुत बार ये आपका एरर, इस टाइप का एरर जो है बहुत बार आ चुका है, ये इस रूल के ऊपर काफ़ी बार ये आ चुका है, कॉप अप विद बहुत जगह लिखा हुआ आएगा। तो यहाँ पे आपको याद रखना कि इसमें आपका यूज़ हम नहीं करते हैं, यानी राइट हो जाएगा कॉप विद। मैनेज करना किसी चीज़ को तो ये आता है, डील करना तो ये हमारा कॉप विद होता है, ना कि कॉप अप विद। तो कहीं पे भी कॉप अप विद होता है तो वहीं पे आपका मिस्टेक हो जाएगा, कॉप अप विद नहीं होता है, कॉप विद होता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड में हमारा मिस्टेक हो जाएगा। अगला है error number 24, the teacher said that it was his decision and that nobody could deny it. तो बताना है कौन से पार्ट में एरर है। The teacher said that it was his decision and that could that nobody could deny it. तो यहाँ आप देखोगे डैट जो लिखा हुआ है, एंड भी यूज़ करा है, डैट भी यूज़ करा है, तो ये तो हमारा गलत हो जाएगा, तो डैट का यूज़ यहाँ पे नहीं होगा। अगर हम डैट हटा दें तो बिल्कुल हमारा सेंटेंस राइट हो जाएगा। And the correct sentence should be the teacher said that it was his decision and nobody could deny it. तो ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक था, यानी डैट को इन्होंने एक्स्ट्रा में ऐड किया था, जिसका यहाँ पे कोई भी यूज़ नहीं है। आज का एरर नंबर 25 या आप कह सकते हो रूल नंबर 25 और लास्ट आज का एरर ये है, as soon as the watchman rings the bell then all the workers assemble in the hall. तो बताना है कौन से पार्ट में एरर है। As soon as as the watchman rings the bell, जैसे ही जो है वॉचमैन क्या करता है, बेल रिंग बजाता है, वर्कर्स जो होते हैं सभी क्या होते हैं, हॉल में इकट्ठा हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सभी वर्कर्स जो है वो हॉल में इकट्ठा हो जाते हैं। तो एज सुन एज हमारा कंजक्शन का काम करा है, दो सेंटेंस को जोड़ा है, एक ये हो गया और दूसरा हमारा ये वाला हो गया। तो यहाँ पे जो देन है, देन का कोई यूज़ नहीं है, तो देन का यूज़ यहाँ से हट जाएगा, बाकी सेंटेंस हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। As soon as the watchman rings the bell all the workers assemble in the hall. तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर सेकंड में मिस्टेक था। क्या मिस्टेक था, देन को यहाँ से हटा देना, ये एक सुपरफ्लुअस यूज़ किया, यानी एक एक्स्ट्रा में इन्होंने ऐड किया।
तो स्कोर अपना आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि कितना आपके राइट है और कितने रॉन्ग है। हर एक वीडियो देखना, हर एक वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है और हर एक वीडियो को प्रैक्टिस करते देखना, इससे पता चलता है कि आपकी प्रिपरेशन आपको पता चलेगा कितनी है इस टाइम पे और कितनी आपको और करनी है। तो धन्यवाद और इतना सपोर्ट करते हो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हर एक वीडियो को देखना, हर एक वीडियो को आप सपोर्ट करो। बाकी मैं कोशिश कर रहा हूँ धीरे धीरे जैसी टाइम मिलता है तो वो वीडियो बनाने की और ज़्यादा से ज़्यादा अब कोशिश करूँगा धीरे धीरे कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपके लिए लाऊँ। तो बाकी आपका सपोर्ट इसी तरह मिलते रहें। धन्यवाद आपका, ऑल द बेस्ट। और सभी जो है सभी का एग्ज़ाम निकले यही मैं चाहता हूँ। धन्यवाद आपका।